हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? लगभग ठीक ही होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि अब हम कक्षा 10वीं के क्वेश्चन कर रहे हैं, तो ये हमारे क्वेश्चन प्रश्नावली 3.4 के करने हैं और हमने कर भी लिए हैं 3.4 के और कर लिए, और 3.3 तो पूरा कर लिए हैं। आप लोग ना देखेंगे तो चैनल में जाइएगा, प्लेलिस्ट बनी देख सकते हैं। ठीक दोस्तों, तो यहाँ हमने प्रश्नावली 3.4 करना है। ये हमारे क्वेश्चन चारों हो गए हैं, तो आप लोग जाके देख लीजिएगा वीडियो में, प्लेलिस्ट में, चैनल में जाके। और हमारे ये भी क्वेश्चन हो गए हैं और तीसरा का हमने इक्वेशन बना दिया था दोस्तों, समीकरण इसका क्वेश्चन 3 का समीकरण 1 2 हमने बना दिया था। अब हमें क्या करना है, इसी का आगे हल करना है। अगर आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो देखिएगा Class 10 के। ठीक दोस्तों, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारा क्वेश्चन है जो अभी मैंने बता रहा था, जो मैं बताया ना अभी तीसरा कि इक्वेशन बन गई है हमारी एक ये दो, अगर इसका अस्तित्व होता है तो हमें विलोपन से विधि से करना होता है। तो हमने क्या लिखा उसमें क्वेश्चन में था, दो अंकों की संख्या के अंकों का योग 9 है, तो मैंने माना संख्या दहाई का अंक यक्स एवं इकाई का अंक वाई है, क्योंकि दो अंकों का बोला है तो जब एक को इकाई मानेंगे एक को दहाई, इस तरह इकाई दहाई। ठीक दोस्तों, तो इसको हमने माना संख्या का मान दस एक्स प्लस वाई होगा। अब प्रश्न अनुसार x plus y equal to उसमें बोला है ना कि अंकों का योग है, तो ये दोनों हो गए 9। फिर क्या बोला, पलटने इस संख्या का 9 गुना संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का 2 गुना है। इसमें 9 गुना है और जो पलट के बनी उसका 2 गुना है, इसलिए इसमें 2 का गुणा, इसमें 9 का गुणा। ठीक दोस्तों, ये हमें इक्वेशन 2 मिली, आठ x minus y equal to zero, जैसा कि आप लोगों को पता ही है। चलिए इसके आगे पूरा हल करके देखते हैं। तो दोस्तों उधर इक्वेशन जो लिखी थी उसको हमने इधर लिख लिया है। अब लिखना है समीकरण 1 को जोड़ने पर। ठीक दोस्तों, कभी हम विलोपन विधि में जोड़ने लिखते हैं, कभी घटाने। जोड़ने का मतलब ये कि जब हम जोड़ेंगे तो इसके चिन्ह ना बदलेगी, इसलिए ये माइनस प्लस होके कट जाएंगे बिल्कुल। चलिए देखते हैं, तो ए, ये ऐसे ही रहेगा, एक्स प्लस वाई बराबर 9, eight x minus y equal to zero. अब जोड़ने का मतलब ये कि जैसे जोड़ रहे हैं तो चिन्ह हमारी वही रहेंगी जो पहले हैं, तो ये दोनों कट जाएंगे इस तरह, और ये हो जाएगा नौ एक्स बराबर, ये जैसा कि 9 और 0 जुड़ेगा तो 9 ही आएगा। तो आगे देखते क्या होगा, आगे होगा एक्स बराबर नौ बटे नौ बराबर एक। एक्स बराबर हमें क्या मिला, 1। अब हम क्या करेंगे, एक्स का मान समीकरण 1 या 2 किसी में रखते हैं, तो हम 1 में रखते हैं, 2 में रखते हैं क्योंकि 2 आसान दिख रहा। बाई का एक्स का मान समीकरण 2 में रखने पर ठीक दोस्तों, इस तरह दो लिख दिए, दो हमारा इक्वेशन ये है, इसी में हमें किसके जगह पे, एक्स की जगह पे रखना है, तो आठ एक्स की जगह पे रखेंगे एक माइनस बाई बराबर जीरो, तो ये इधर गुणा होगा तो आठ होगा माइनस बाई बराबर जीरो। आगे क्या होगा, ये बाई इधर ही रहेगा क्योंकि हमें बाई एक्स के मान चाहिए, या फिर इसको देखिए आठ बराबर बाई को इधर भेज देंगे तो बाई इस तरह हो गया, आर करके बाई बराबर आठ, बाई इधर ही को हम इधर भेज दिए ताकि ये माइनस में तो प्लस में हो जाए। ठीक दोस्तों, तो इस तरह बाई बराबर हमें एट मिला, बाई बराबर एट, एक्स बराबर वन। ठीक दोस्तों, इस तरह हमारा इक्वेशन ये जो दी थी ये हल हो गई। ठीक, तो चलिए आगे देखते हैं इसके जो उसमें पूछा था, उसमें क्या पूछा था कि वह संख्या जाँच कीजिए, पलटने से बनी संख्या को दो गुना वह संख्या जाँच कीजिए। ठीक, लास्ट में बोला संख्या जाँच कीजिए, तो हम लिखेंगे अभिष्ट संख्या का मान का मान। ठीक, जो हमने इक्वेशन दस एक्स प्लस वाई बनाया था उसी में रखना है, दस एक्स प्लस वाई बराबर दस वाई की जगह पे एक प्लस आठ बराबर अठारह। ठीक दोस्तों, वह संख्या क्या होगी अठारह। और अगर इस तरह हम पूरा कर लेते हैं विलोपन विधि यहाँ पास, तो मैं इस तरह निकालना था। अगर विलोपन विधि पूरी कर लेते हैं और लगता है कहीं डाउट होगी तो जांच करने की ये ट्रिक यहाँ पास हम लिख देते हैं जांच, और यहीं पास बताते हैं जांच करने के लिए लिखना नहीं पेपर में, पर अगर रफ्तार में समझ सकते हैं अगर लग रहा कि हमारा विलोपन विधि गलत है, क्योंकि विलोपन विधि दोस्तों आती ही आती है। यहाँ पास एक्स की जगह पे रखेंगे एक्स का मान तो एक प्लस बाई की जगह पे रखेंगे बाई का मान तो आठ बराबर नौ। ये देखिए नौ बराबर नौ आ गया, मतलब ये हमारा जो वैल्यू आई है दोनों एक्स बाई का ये बिल्कुल सही है। ठीक दोस्तों, तो इस तरह हमें करना होता है, जैसा कि आप लोग को समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरे का मतलब कि इसी का हम चौथा क्वेश्चन देखेंगे अब। ठीक दोस्तों, चलिए पहले बुक में देख लेते क्या है क्वेश्चन, आप लोग नोट कर सकते हैं। और अगर बुक ना होगी आप लोगों के पास तो मैंने एक दिन बताया था बुक कैसे डाउनलोड करते हैं, पीडीएफ के जैसे एकदम मिल जाती है वो, तो वो वीडियो देख सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी वहाँ भी देख सकते हैं। ठीक दोस्तों, तो लिखना इसमें बोला है मीना रुपये दो हज़ार निकालने के लिए एक बैंक गई, उसने खजा क्या लिखा है खजाची से पचास तथा सौ के नोट देने के लिए कहा। सीमा ने कुल पच्चीस नोट प्राप्त किए। जांच कीजिए कि उसने पचास और दस सौ के कितने नोट प्राप्त किए। ठीक दोस्तों, इसमें दो बोला है ये, जैसे कि पचास, इस तरह हमें दो इक्वेशन बनानी पड़ती है। तो चलिए देखते हैं। इस तरह अगर दो लिखे से कि उसने खजाजी से खचा खजाची से पचास और सौ के नोट मांगे, तो कुल ये लास्ट में पूछा ना कि उसने पचास और सौ के कितने नोट मांगे। ठीक दोस्तों, तो एक को हम एक्स मानेंगे, एक को वाई। तो चलिए देखते हैं, अब हम रफ में करते हैं। ठीक दोस्तों, मैं बोर्ड में बताता हूँ, जैसा कि अभी थोड़ी बोर्ड में नहीं बना पा रहा हूँ, मैंने एक दिन कंप्यूटर में पोस्ट डाला था तो कोई नहीं बोला कि बोर्ड में बनाना। ठीक दोस्तों, जल्द ही बोर्ड में बनाएंगे।
लगभग अगले पंद्रह तारीख तक। ठीक दोस्तों, पंद्रह के बाद हम क्या करेंगे, बोर्ड में पढ़ाएंगे अभी लाइव। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ लिखेंगे माना मीना बैंक से, बैंक से रुपये पचास के एक्स नोट तथा रुपये सौ के बाई नोट प्राप्त करती है। ठीक दोस्तों, तो प्रश्नानुसार जैसा प्रश्न कह रहा है उसके अनुसार मैंने बताया ना एक एक्स मानेंगे एक वाई, क्योंकि हमें इसमें एक्स और वाई मान के इक्वेशन बनानी पड़ती है। तो हम यहाँ पास क्वेश्चन में क्या लिखा है, मीना दो हज़ार के बैंक निकाली, खर्च करी पचास तथा सौ के नोट ने देने के लिए कहा, मीना ने कुल पता। ठीक, एक्स प्लस वाई बराबर पच्चीस। ठीक दोस्तों, पच्चीस क्यों, क्योंकि उसमें ये बोले ना सीमा ने कुल नोट प्राप्त किए, इतने और इतने के नोट कुल प्राप्त किए, इसीलिए कुल में ये लिख दिया। और दूसरी क्वेश्चन पचास एक्स प्लस सौ एक्स बराबर दो हज़ार। ठीक दोस्तों, इस तरह हमारे पास इक्वेशन दो मिल गई, क्योंकि दो है उसमें पूछा बना कि मीना इतना निकाली, उसने पचास तथा सौ के नोट देने को कहा। ठीक, ये हुआ इक्वेशन ये वाली। उसके पहले मीना ने कुल पच्चीस नोट प्राप्त किए। ठीक, तो लास्ट पूछा ना कि कितने नोट उसके होंगे, इसीलिए इस तरह हमने इक्वेशन बना दिए, बना लिए। ठीक दोस्तों, तो हम इसे विलोपन विधि से हल करना है। तो लिखेंगे जैसा कि यहाँ पास कहीं कुछ नहीं दिख रहा, ये बाई के साथ है। ठीक दोस्तों, यहाँ पास जैसा कि उसमें माइनस प्लस चिन्ह था तो यहाँ पास नहीं हो रहा, इसीलिए हमको इससे एक से दो को किसी न किसी करके किसी दूसरे में करके घटाना होगा। और घटाने से पहले दोस्तों यहाँ पास अभी हमने अगले क्वेश्चन बताया था जहाँ काटने के लिए अगर इस तरह रहता है तो जैसे कि पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच चौको बीस। ठीक दोस्तों, मतलब पचास एक कम पचास, पचास दूनी सौ और पचास चौको दो सौ। ठीक दोस्तों, तो आगे हम लिखेंगे इसी में, यहाँ से लिखने से पहले x प्लस दो बाई बराबर चालीस। ठीक दोस्तों, ये अब हमारी इक्वेशन दो है, इसको भी मान सकते हैं, फिर इसको भी, लेकिन ये क्या हो गई, छोटी हो गई, क्योंकि हमें घटाना पड़ता है ना। अब हम यहाँ पास क्या लिखेंगे, समीकरण दो, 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 दो हमारी बड़ी है, दो से समीकरण एक को घटाने पर। ठीक दोस्तों, ये हमारा जो समीकरण दो है उसको एक में घटाएंगे ताकि ये माइनस प्लस हो जाए और कट जाए। चलिए देखते हैं थोड़ी ऊपर करके। दोस्तों तो यहाँ पास दो हमारा ये है, तो x प्लस दो बाई बराबर चालीस, x प्लस बाई बराबर पच्चीस, इस तरह हमने लिख लिया। इस तरह माइनस बताया ना मैंने, अगर चिन्ह बदल जाती है तो ये ये क्या होगा, कट गए, और ये बचा बाई, बड़ी चिन्ह बाई, दो के साथ बड़ी चिन्ह प्लस है ना, इसीलिए प्लस चिन्ह के साथ आया। बाई बराबर यहाँ पास शुद्ध है, जैसे ये पाँच गए पंद्रह। ठीक दोस्तों, तो इस तरह बाई बराबर हमें क्या मिला, पंद्रह। अब यहीं पास देख लेते हैं, तो यहाँ लिखना पड़ेगा बाई का मान समीकरण एक में रखते हैं। ठीक दोस्तों, जो इक्वेशन हमें थोड़ी आसान लगती है उसमें हम ज़्यादातर मान रखते हैं, जैसा कि एक थोड़ी आसान लग रही है, यहाँ दो नहीं है तो जल्दी से बन जाएगा। तो दो एक हमारा ये है, तो x प्लस बाई बराबर पच्चीस, बाई की जगह पे पंद्रह रखना है, तो x बराबर पच्चीस माइनस बाई, इस तरह भी कर सकते हैं। तो अगले स्टेप में हो जाएगा पच्चीस माइनस पंद्रह बराबर दस। ठीक दोस्तों, तो x बराबर दस और बाई बराबर पंद्रह, इस तरह हमें दो वैल्यू मिल गई हैं। तो अब हमें क्या करना होगा, चलिए देखते हैं ऊपर। जैसा कि जहाँ हमने लिखा था यहाँ माना, यहाँ लिखा था माना मीना के बैंक से इतना इतने के एक्स नोट तथा इतने के बाई, तब हम लिखेंगे जैसे कि यहीं पास लिखेंगे कि मीना बैंक से पचास के एक्स की जगह पे क्या रखेंगे, दस, दस नोट तथा सौ के जगह बाई की जगह पे क्या रख देंगे, पंद्रह। तो सौ के पंद्रह नोट प्राप्त करती है या प्राप्त करता, हाँ मीना है ना तो प्राप्त करती है। ठीक दोस्तों, इस तरह हम लिख देंगे अतः के साथ।